नमस्कार दोस्तों, हमने एक angle grinder को chain सा में convert करने के लिए एक chain सा converter खरीदा है आईए आज हम उसकी unpacking करते हैं, उसे install करते हैं और उसकी मदद से कुछ डालियों को काट कर देखते हैं कि यह कितना सफल है आईए आगे बढ़ते हैं इसमें हमें यह मिलता है mounting bracket यह प्रयोग में आने वाले कुछ spares और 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 यह है chain carrier यह है mounting handle और यह safety grill और यह प्रयोग में आने वाली chain इसके अलावा हमें इसमें है इंस्ट्रक्शन मैनुवल भी मिलता है जिसमें इसे इंस्टॉल करने के बारे में पूरी जानकारी दी गई है तो आये दोस्तों अब देखते हैं कि हम अपने इस एंगल ग्राइड लगो किस तरह से चेंज हमें कर्वट करते हैं जिससे की हम अपनी छोटे मोटे पेड वगरा काटने के काम कर सकें इसके लिए हमने एक किट मगाई थी जिसको कि हमना अनपैकिंग देखी चुके हैं इसी अनपैकिंग के बाद में अब हम इसे असेंबल करना देखेंगे हैं हमारे पास एंगल ग्रेंटर है जो पहले सेंबल है ताब हमें इस एंगल ग्रेंटर की इसको निकालना हुगा जापर इसके दोवाई है हमें इसको भी निकालना हुगा और यह हमारा तो दोस्तों आप देहेंगे हमारे पास यह टूल है यह पूरा कास्टिंग का एक पीस है जो कि हमने मगाया है इसमें चेंग की टैंशन को एडिश्ट करने के लिए यह स्कुरू है यह जो दो स्कुरू भोल्ड है जो आप देख रहे हैं यह इस चेंग साब को इसके साथ करने के लिए काम में आएंगे इसके लाब़ावा यह सेफ्टी का बढ़ है यह दो नंडर्ट की मतलब से इसको इसके सबस्तिक्स करेंगे यह दोनों यह दोनों स्कूल्स के साथ में यहां पर फिट हो जाएगा यह जो दो स्कूरूज देख रहे हैं कि दोनों स्कूर इस सेफटी कड्स को लगाने के लिए हैं आए हम इसे असेंबल करते हैं असेंबल करने में हमें सबसे पहले जो हमारे पास आया है इसको लगाना होगा इसको हमें इस प्रकार से यहां पर फिट कर देना है और इस कोपनी जिगे पर इथास्थान रखते दोने शो प्रकार देना है इसको टाइड करते हैं कि रखना है यह हमारा पूरी एक सीट में रहे और दोनों क्रब से आप बरावर आपको इसको टाइड करते हैं इसके बाद हमें जो इसका ड्राइड स्प्रॉकेट है इसको लखाना है यह हमारा अपनी जेगा पर बैठ गया है और जो एंगल राइंटर का नट था उसको हमें इसको उपर लगापर ठाइड कर देना है इसके लग जाने के बाद हमें जो एडिश्मेंट स्क्रू है यहां पर इसके आप देखेंगे एक खांचा बना हुआ है उस खांची की मदद से इसको अपने जेगा पर यहां पर रखना है और यह खांचा इस जेगा पर आएगा इस तरह से ताकिसे आप इदे घुमाएंग तो यह सॉकिट यह जो देख रहे हैं यह अपनी जेग से इस चेन के इस चेन के इसको आगे है पीछे करेगा जिससे की चेन की टैंशन कम या ज्यादा हो जाएगी अब इसको अलका सालुप टैट करके रखते हैं क्योंकि इसको उपर यह लगएगा पहले हम चेन का आइजस्ट्राइब कर लेखे हैं इसको लगा लाएं यह हमारा उड़टा लगा है चेंशों को लगाते हैं इस चीज का ध्यान रखें यहां पर यह जो आपका यह कट है यह आगे की तरफ जाएगा क्योंकि चेंश की डायरेक्शन हमेसा यह रहेगी इसके टाइट होने को उल्टी दिशा में हमेसा हमारा इंडल ग्रेंडर बूनता है तो यह जो आप दांते कर देख रहे हैं यह आगे की तरफ आएंगे और यही वास्तम में आपकी लखड़ी को पाटेंगे हम इसे पुल्टा कर देते हैं और अभी हमारा सही की शामने फिट हो जाएगा यह हमारा इस बोल बिजा करके हमारा यह बैट क्या है और हम इसे टाइट करना है टाइट करने हमारा यह चेंटाइट होते जाएगे हमारी हमारा इसे टेंशन है यह चेंट की टेंशन बड़ती जाएगे हमारा इसे टेंशन बड़ती जाएगे हमारा इसे टाइट होगी पहले का मुकाबल है और यह अपने सॉक्टिट में जरूर नहीं चाहिए लेकिन यह यह देली है और यह और टाइट करते हैं अब यह पहले का मुकाबल है काफी टाइट होगी है अब यह परियात्मात्रा में टाइट है और इस कवर को आपनी जिगा पर बिला देते हैं और इस दोनों हमारे इस इनको टाइट कर देते हैं कि अधिया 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 आप हमें सरथ इस पर के शिप्टी घर्ट्स लगा रहें कि शिप्टी कर को आपको लेफ्ट हैं से समालना है इस डोनों हातों में इस्तमाल करना होता है जब भी लगड़ी चाहिए पेड आप काटते हैं उस समय आपको दोनों हातों में इस्तेमाल करते हुए इस लिए हमारा चोटा स्कुरूब है और नीचे के तरफ आएगा वारा स्कुरूब है उपर के तरफ आएगा यह जो सेफटी गार्ड है जो कि हमारे हाथ को आगे चेंसा की चेंसा की चेंसा की चेंसा की चेंसा है उस तरफ जहाने से रोकेगा इसको अवश्य लगा दें तक कि आपके हाथ के सेफटी बनी रहे हूं तो लीजिए दोस्तों यह त्रयार है हमारा एंगल ग्रेंटर को चेंसावें कनवर्ट करने का छोटा सा यूबर्ट और यह लीजिए हमारा चेंसा तयार है चेंसा का प्रियोग करते हैं सबसे बड़ी साफधानी हमें यह चैंसा जब यह घूमता है तो किक बैक्स अर्था कि जब यह घूम रहा होता है तो जैसे ही लगड़ी को तच करेंगे तो बहुत जोड़का जटका दे सकता है आपको और यदि आप अपने आपको एक फार्ली जगह में खड़े रखे और इस और जार को धांसे पकड़े रखे और इस चीज के लिए हमेशा तयार रहे है कि किक बैक्स लगड़ी को पाटने में कभी भी आ सकते हैं विशेश कर यह आप एरिया देख रहे हैं यह एरिया को तच करने में इस ए आप ही के उपर आकर के तकराने की कोशिश करेगा इसलिए इस और का प्रेयोग करते वक्त दोनों हाथों का प्रेयोग करें और सेफटी गॉगल्स का भी प्रेयोग जरूर करें आईए अब इस एंगल ग्रेंडर को चेंसा में करने के बाद इसका प्रेयोग करके देखते है इसकी मुटाया चेंच कि मुटाया चेंच कि मुटाया चेंच कोиков suivुट कि मुटाया लाव बोली में भी नहां लेकर हैं हम सबय all três जार क्भेग सेड़ान जार क्भेगा자 जार rूण जब करेंगा हम पंड़ scène युराएंë काई ये जिल्पी भी ये बढ़िया, बहना ने गदेया में कटेगो पिएड़ो दोस्तो मेरे नाम है अमरित सिंग और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें शेर करें और यदि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें अगले वीडियो में किसी नई जैनकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद